अगर आप पहला वीडियो देखे हैं तो एंड में मैंने टाइप्स ऑफ सेट पर फिनिश किया था। मैंने पूरा पहले से क्लासिफिकेशन मेंशन कर रखा था कि हमारे पढ़ाने का स्वरूप क्या होगा, कैसे कैसे एक सीक्वेंस वे में टॉपिक को यहाँ पर कंक्लूड किया जाएगा, लेके चला जाएगा। उस कड़ी में हम लोग टाइप्स ऑफ सेट पर पहुंच चुके थे। टाइप्स ऑफ सेट के पहुंचने के बाद मैंने अपने हिसाब से चीज़ों का क्लासिफिकेशन किया था। मैंने कहा था कि अगर कोई सेट हम लोग यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं तो उस सेट को हम दो रूपों में पहले तो कैटेगराइज कर सकते हैं। पहली कैटेगरी यहाँ पर एम्प्टी सेट की बनकर आती है, जिसको हम लोग हिंदी में रिक्त समुच्चय कहते हैं। रिक्त समुच्चय के बारे में मैंने आप सभी को बताया कि रिक्त समुच्चय को अंग्रेजी के और से कई सारे नामों से यहाँ पर जानते हैं, जैसे कि हम इसको नल सेट भी कहते हैं, इसको हम लोग वाइट सेट भी कहते हैं। एक ऐसा समुच्चय होता है जिसके अंतर्गत कोई भी एलिमेंट नहीं आता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा था कि अगर हम नेचुरल नंबर्स लें 12 और 13 के बीच में, 5 और 6 के बीच में, कोई भी प्राकृतिक संख्या ले जो एक से छोटी हो, कोई भी पूर्ण संख्या ले मतलब होल नंबर ले जो कि जीरो से छोटी हो, ऐसी संख्याएं जो पॉसिबल नहीं हो सकते, ऐसे जो मान संभव नहीं हो सकते हैं, एक रिक्त समुच्चय जनरेट करते हैं। इस रिक्त समुच्चय को डिनोट करने के लिए एक सिंबल फाई का यूज किया जाता है। फाई के साथ साथ आप इसको ओपन ब्रैकेट से भी मेंशन कर सकते हैं। मतलब कहीं भी अगर आपको एक सेट ऐसे ओपन ब्रैकेट्स के रूप में लिख करके दिखाया गया हो, उस सेट को हम लोग रिक्त समुच्चय या एम्प्टी सेट कहते हैं। दूसरा एक ऐसा सेट होता है जिसके अंतर्गत एटलीस्ट एक एलिमेंट जरूर आता है, मतलब एक ऐसा समुच्चय जिसके पास कम से कम एक एलिमेंट जरूर हो। दैट मीन्स हम यहाँ पर इस सेट को यहाँ पर नॉन एम्प्टी सेट कह सकते हैं। एटलीस्ट वन एलिमेंट का मतलब एक का रेंज है, मतलब एक का यहाँ पर लिमिट है कि कम से कम एक एलिमेंट हो। जैसे कि कोई क्लास है, वो क्लास तब तक खाली है जब तक उसमें कोई भी स्टूडेंट नहीं है। अगर एक भी स्टूडेंट उस क्लास में आकर बैठ गया तो वह क्लास अब खाली नहीं रह गई, वह क्लास आपकी नॉन एम्प्टी क्लास कहलाएगी। नॉन एम्प्टी के दौरान मैंने देखा कि एक एलिमेंट भी हो सकते हैं, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, इसलिए इनकी फिर से एक फर्दर कैटेगरी हम डिसाइड कर सकते हैं, जिसमें मैंने कहा कि एक से शुरू होकर के एक से ज्यादा का जो सिचुएशन हो सकता है वो इनफाइनाइट तक हो सकता है। अर्थात सेट के दो फिर से प्रॉपर क्लासिफिकेशन बनकर आए, एक तो फाइनाइट सेट, दूसरा इनफाइनाइट सेट। फाइनाइट सेट का अर्थ होता है कि एक ऐसा सेट जिसके एलिमेंट्स को आप गिन सके, काउंट कर सके। जैसे कि अगर आपको हम कहें कि नेचुरल नंबर 10 से छोटे लेने हैं, होल नंबर 15 से छोटे लेने हैं, बड़े लेंगे तो आप पॉसिबल नहीं कि आपको काउंटिंग नहीं पॉसिबल हो पाएगी, मतलब आप गिन नहीं सकते कितने एलिमेंट्स हैं। अर्थात एक ऐसा समुच्चय जिसके अवयवों को हम गिन सके उसको हम फाइनाइट सेट कहेंगे। एक ऐसा सेट जिसके अवयवों को ना गिन सके उसको हम इनफाइनाइट सेट कहेंगे। अगर हम फाइनाइट और इनफाइनाइट की फिर से कैटेगरी यहाँ पर डिसाइड करें तो दो और प्रॉपर कैटेगरी यहाँ पर जनरेट होती हैं, एक सिंगलटन सेट, दूसरा यूनिवर्सल सेट। यहाँ से चीजें आपकी अब फिर से डिराइव्ड होने जा रही, बड़ी होने जा रही हैं। सिंगलटन सेट एक ऐसा सेट है जिसके पास ओनली वन एलिमेंट है। एक ही अगर एलिमेंट किसी सेट के अंतर्गत हो तो उसको हम लोग यहाँ पर सिंगलटन सेट कहते हैं। अब ओनली वन एलिमेंट के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल पॉसिबल हैं, जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर इसके लिए ले सकता हूँ, the set of prime number that is also even number. मैं यहाँ पर कह दूं कि set of prime number also even number. अब आप सोचिए कि एक सेट हमारे पास है जिसके एलिमेंट्स को हम प्राइम भी कहें, अर्थात अभाज्य भी कहें, साथ साथ यहाँ पर हम एक सम संख्या भी कहें। मैं इसका प्रॉपर क्लासिफिकेशन आपको थोड़े से समझाता हूँ प्रॉपर वे में। मैंने कहा मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ सिंगलटन सेट के बारे में। सिंगलटन सेट एक ऐसा सेट है जिसके पास केवल एक एलिमेंट हो, ओनली वन एलिमेंट, अर्थात उस सेट के अंदर केवल एक एलिमेंट रहेगा तभी हम उसको सिंगलटन सेट कहेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको बताया कि set of prime number, set of prime number also even number. अगर आप नंबर सिस्टम का प्रॉपर कॉन्सेप्ट जानते हैं तो आपको पता है कि प्राइम संख्या मतलब प्राइम नंबर मीन्स अभाज्य संख्या और इवन मीन्स आपकी सम संख्या। एक ऐसा एलिमेंट, एक ऐसा नंबर होता है जो कि प्राइम भी होता है और साथ साथ इवन भी होता है। इनके अलावा कोई और नंबर पॉसिबल नहीं है। दो एक ऐसा नंबर है जो कि प्राइम मतलब अभाज्य भी है और साथ साथ इवन नंबर भी हो, तो वह आपका एक सिंगलटन सेट बन गया। करंट में प्रेसिडेंट किसी कंट्री का एक ही हो सकता है, प्राइम मिनिस्टर एक ही हो सकता है, मतलब एक ऐसा सेट जिसके पास पॉसिबिलिटी ही एक एलिमेंट्स देने की हो, वही सेट आपका सिंगलटन सेट कहलाएगा। दूसरा सेट आप लोग समझने की कोशिश करिए जिसको हम लोग यूनिवर्सल सेट कहेंगे। यूनिवर्सल सेट के बारे में मैं आपको समझाने जा रहा हूं, इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि इसका यूज बहुत है, आगे चल करके आपको यूनिवर्सल्स के बारे में समझना होगा। इसको डिनोट करने के लिए सिंबल या तो हम यू लगाते हैं या तो कभी-कभी हम ऐसे डिनोट करते हैं। यह एक ऐसा सेट होता है, एक ऐसा सेट है जो एक से ज्यादा सेट्स को कंटेन करता है। मतलब अगर किसी एक ऑपरेशन के ड्यूरिंग हमारे पास कुछ सेट हैं, सपोज करिए ए है, बी है, सी है, डी है, अगर ए के सारे एलिमेंट्स, बी के सारे एलिमेंट्स, सी के सारे एलिमेंट्स, डी के सारे एलिमेंट्स किसी एक नए सेट में मिल जाए तो वह सेट इन सभी का यूनिवर्सल सेट कहलाएगा। यह सेट जो यू होगा इन सभी का यूनिवर्सल सेट कहलाएगा। जैसे अगर हम नंबर सिस्टम की बात करें तो मैंने क्लासिफिकेशन आपको दिया था, जो रियल नंबर होगा वह सभी रैशनल और इरेशनल का, सभी रैशनल और इरेशनल का यूनिवर्सल सेट कहलाएगा, क्योंकि इसके भी सारे एलिमेंट रियल में रहेंगे और इसके भी सारे एलिमेंट रियल में रहेंगे। अगर हम यहां पर बात करें रैशनल को फिर से कैटेगराइज कर दे, सपोज करिए इंटीजर्स आ गए और फ्रैक्शनल आ गए, हम इंटीजर और फ्रैक्शनल की भी बात करें तो ये सब भी रियल, इस समय जो यहाँ पर हमारे पास रैशनल नंबर होगा वह रैशनल इसका जो है सुपर सेट होगा, या हम ऐसे कह सकते हैं कि इसका जो है यूनिवर्सल सेट होगा, और यह रियल तो सबका यूनिवर्सल है ही है। मतलब अगर कोई भी एक ऑपरेशन परफॉर्म करे, चाहे कि हम यूनियन की, इंटरसेक्शन की या कोई भी सेट से रिलेटेड ऑपरेशन परफॉर्म करे, एक ऐसा सेट जो कि सबको होल्ड कर सके, मतलब सारे एलिमेंट्स को होल्ड कर सके, वही यूनिवर्सल के अंतर्गत आता है। अब यूनिवर्सल नाम ही सुनते ही हमारे दिमाग में आ जाता है कि एक ऐसा कलेक्शन होगा जो सबको होल्ड करता होगा। कभी-कभी इस चीज पे लेके हम कंफ्यूज भी होते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि एक रियल नंबर सभी नंबर्स का यूनिवर्सल है, सभी नंबर का यूनिवर्सल सेट है, क्योंकि रियल नंबर जो होता है जिसको हम हम यहाँ पर वास्तविक संख्या कहते हैं, इसके अंतर्गत ही सारी संख्याएं यहाँ पर जनरेट होती हैं, चाहे वो आपकी रैशनल नंबर हो, चाहे पूर्णांक संख्याएँ हो, चाहे पूर्ण संख्याएँ हो, चाहे प्राकृतिक संख्याएँ हो, सब के सब पार्ट हैं किसके? रियल नंबर के। इस समय हम रियल नंबर को यूनिवर्सल सेट कह सकते हैं, अर्थात हम इस रियल नंबर को अगर आर से इंडिकेट करें तो हम इसको यू से भी मेंशन कर सकते हैं कि यह हमारा यूनिवर्सल सेट है। सपोज करिए मेरे पास एक सेट, दो तीन सेट का कॉम्बिनेशन है, आप लोग ध्यान देंगे तो समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए इसके पास टू फोर सिक्स एट कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं, इसके पास मान लीजिए वन थ्री फाइव सेवन ऐसे कुछ फाइव तक के एलिमेंट्स हैं, इसके पास यहाँ पर सिक्स सेवन एट ऐसे कुछ एलिमेंट्स हैं। एक ऐसा सेट यू जिसके पास इन सभी के एलिमेंट्स हों, जैसे वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है, टेन है। अब आप देख रहे हैं चाहे इसके एलिमेंट्स की बात किया जाए वो भी उसके अंदर है, इसके एलिमेंट्स की बात करें तो ये भी इसके अंदर है, इसका भी एलिमेंट्स इसके अंदर है, उसके पास और भी एक्स्ट्रा एलिमेंट्स हैं, तो वह सभी सेट का यूनिवर्सल सेट कहलाएगा। यूनिवर्सल का अर्थ ही हो गया कि सबको कंटेन करना, मतलब अगर किसी ऑपरेशन के ड्यूरिंग हम एक से ज्यादा सेट ले रहे हैं तो सभी सेट्स के एलिमेंट को वह होल्ड कर सकता है और यही सेट आपका यूनिवर्सल सेट कहलाता है, जिसको हम जनरली यू से या तो हम इस प्रकार के सिंबल से इसको हम इंडिकेट करते हैं। आपको ये जब हम इसके रिलेट करते हुए ऑपरेशंस को समझाएँगे, प्रॉपर कैलकुलेशंस लेंगे तो यह ज्यादा समझ में आएगा। जनरली लोगों को ये लगता है कि यूनिवर्सल मतलब एक ऐसा चाहे जो भी प्रकार के सेट हैं उन सभी का कॉम्बिनेशन हो, उन सभी का कॉम्बिनेशन मतलब उसके पास इन्फिनाइट तक के एलिमेंट्स। अब जैसे कहीं पर इसकी बात कोई करे, कहे गए कि यहाँ पर एक से लेकर हमने कहा दस तक के एलिमेंट्स हैं, अब कोई सेट इससे इससे भी बड़ा हो सकता है, लेकिन करंट सिचुएशन में, करंट सिनारियो में यह इन सेट्स का यूनिवर्सल है। मतलब इस प्रोसेस के दौरान, इस प्रोसेस के दौरान अगर इस सेगमेंट्स को लिया जाएगा तो इस समय यह यूनिवर्सल होगा। हो सकता है किसी और कॉम्बिनेशन के दौरान यूनिवर्सल में एक से लेकर इन्फिनाइट तक के एलिमेंट्स हों, लेकिन उस समय बाकी सेट्स के अंदर भी बहुत सारे एलिमेंट्स आपको दिखेंगे। तो यूनिवर्सल को दिमाग में इतना रखिएगा कि during an operation in the set theory it, it is the it is the superset, you can say it is the superset of all the sets। मतलब बाकी सारे समुच्चयों का यह सबसे बड़ा समुच्चय होता है, उन सारे एलिमेंट्स को होल्ड करके रख सकता है, तभी इसको हम लोग यहाँ पर यूनिवर्सल सेट कहते हैं। बाकी इसके बारे में और जानकारी मैं धीरे-धीरे आपको देता रहूंगा, वह सारी बातें आपको समझ में आनी शुरू हो जाएंगी, आती रहेंगी। इसके बाद देखिए अगला टॉपिक जो हम ले रहे हैं वह है इक्वल एंड इक्विवेलेंट सेट। इसको समझने की कोशिश करिएगा। इक्वल एंड इक्विवेलेंट सेट क्या है मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले इक्वल को हमने कहा समान और इसको कहा मैंने समतुल्य समुच्चय। समान और समतुल्य समुच्चय की मैं कैटेगरी आपको निर्धारित करके समझाता हूं। जैसे मैंने मान लीजिए एक सेट लिया ए, जिसके पास एलिमेंट्स हैं ए बी सी, और एक दूसरा सेट मैंने लिया बी, यहां पर मैंने लिखा वन टू थ्री। अब आपने देखा कि अगर हम लोग यहां पर इन दोनों सेट्स के कार्डिनल नंबर फाइंड करें, एन ऑफ ए तो इसका कार्डिनल नंबर थ्री होगा, एन ऑफ बी इसका कार्डिनल नंबर भी थ्री होगा, बट एलिमेंट सेम नहीं है, दोनों के अवयव समान नहीं है, अवयव की नंबरिंग समान है, उनकी काउंटिंग समान है। एक दो ऐसे समुच्चयों का समूह जिसके कार्डिनल नंबर सेम हो, if cardinal number are same, cardinal number are same, अगर कार्डिनल नंबर समान है, this sets are called, this sets are called equivalent set. उनको हम इक्विवेलेंट सेट कहेंगे, मतलब उनको हम समतुल्य समुच्चय कहेंगे। मतलब अगर केवल दो सेट्स के कार्डिनल नंबर समान हो गए तो वह दोनों सेट आपके इक्विवेलेंट सेट कहलाएँगे। अर्थात इस समय ए और बी जो हमारे पास यहाँ पर सिनारियो दिया है, इस दौरान ए इक्विवेलेंट है बी के, ए इक्विवेलेंट है बी के। लेकिन एक दूसरा हम डेफिनेशन यहाँ पर दे रहे हैं, इफ, ध्यान देना, कार्डिनल नंबर, पहली चीज cardinal number and elements, elements both are equal या both are same, both are same, then it is called, it is called equal set. ध्यान देने की बात है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इक्वल और इक्विवेलेंट में क्या डिफरेंसेस है। इन दोनों सेट्स को हम इक्विवेलेंट तो कह सकते हैं, लेकिन हम इक्वल नहीं कह सकते हैं। इन दोनों को हम इक्विवेलेंट कहेंगे अर्थात समतुल्य कहेंगे, बट हम इनको इक्वल नहीं कह सकते हैं। जब यहीं पर एक हम दूसरा पेयर लेते हैं दो सेट्स का, तो हम शायद आपको समझा पाए कि यहाँ पर ये दोनों सेट्स आपके इक्वल हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने एक सेट लिया ए, उसके पास है ए बी सी, एक दूसरा सेट मैंने लिया बी, इसके पास है बी सी ए। अब आपने नोटिस किया इनके कार्डिनल नंबर्स अगर मैंने देखा n of A is equal to three, इसका कार्डिनल नंबर मैंने देखा n of B is equal to three, मतलब कार्डिनल नंबर सेम है। अगर हम एलिमेंट्स की बात करें कि दोनों के एलिमेंट्स आपस में मैच कर रहे हैं, भले ही ऑर्डर का डिफरेंस है, जैसे यहाँ पर ए बी सी लिखा है, यहाँ पर बी सी ए लिखा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो A B C B C A order के डिफरेंस होने से कोई फर्क नहीं, मतलब एलिमेंट्स का समान होना जरूरी है। अगर दोनों के एलिमेंट्स और उनके कार्डिनल नंबर दोनों सेम हैं, तब तो वो दोनों सेट आपके इक्वल सेट कहलाएँगे। हम इक्वल सेट इन दोनों सेट्स को कह सकते हैं। इस दौरान ये दोनों सेट्स आपके इक्वल हैं क्योंकि इनके कार्डिनल नंबर और इनके एलिमेंट्स दोनों इक्वल हैं। अब आपने नोटिस किया, अनुभव किया कि क्या कंपैरिजन किया जा सकता है दोनों के बीच में। यस, कंपेयर हम कर सकते हैं किसको, इक्वल को और इक्विवेलेंट को। ध्यान दीजिएगा, इक्वल को और इक्विवेलेंट को, अर्थात समान को और समतुल्य को, समान को और समतुल्य को कैसे हम कंपेयर कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। हमने देखा समतुल्य में केवल एक कंडीशन की रिक्वायरमेंट है, क्या, कि कार्डिनल नंबर सेम होने चाहिए। मैंने पिछली क्लास में आपको कार्डिनल नंबर के बारे में बताया था। यहां पर दो चीज सेम होनी चाहिए, मतलब कार्डिनल नंबर और साथ-साथ मैंने कहा था कि एलिमेंट्स भी सेम होने चाहिए। तो दोनों के बीच इक्वलिटी हो, कार्डिनल नंबर भी सेम हो और एलिमेंट्स भी सेम हो, जबकि उसकी केवल एक ही रिक्वायरमेंट है। इसलिए हम कह सकते हैं कि all equivalent is said to be ऑल सॉरी यहाँ पर मैं बोल रहा था कि all equal set to be equivalent, मतलब हम सभी इक्वल को इक्विवेलेंट कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि उसके पास कार्डिनल नंबर का सेम होना पहले से फिक्स है। बट you can not से, मतलब यहाँ पर अगर मुझसे कोई कहे सभी समान समुच्चय समतुल्य है तो आप कह सकते हैं सर यस बिल्कुल है। लेकिन अगर कोई आपसे कहता है क्या सभी समतुल्य समुच्चय समान है तो आप कहेंगे सर नहीं हो सकता है। एग्जाम्पल आपने देखा, जैसे मान लीजिए मेरे पास एक एग्जाम्पल और मैं यहाँ पर लेकर के आपको समझा दूँ। मान लीजिए यहाँ पर यम एन है, यहाँ पर एक दूसरा सेट है मेरे पास, सपोज करिए एन और यम है, एन और यम है। अब आपने नोटिस किया कि इनके पास दो एलिमेंट है, इनके पास भी दो ही एलिमेंट्स है, मतलब इनके कार्डिनल नंबर सेम है, एलिमेंट्स भी सेम है, अर्थात ए बराबर बी है, दोनों सेट्स आपके सेम है। अब दोनों सेट सेम होने के साथ साथ कार्डिनल भी सेम है, तो इसलिए हम इनको इक्विवेलेंट भी यहाँ पर कह सकते हैं, दोनों समतुल्य भी हैं। बट यही चीज अगर यहाँ पर एम एन लिखा होता, दूसरे में वन टू लिखा होता, तो कार्डिनल नंबर तो सेम होता लेकिन एलिमेंट्स इक्वल ना होते, इसलिए वह सेट्स आपके इक्विवेलेंट तो होते बट इक्वल नहीं होते। तो यह फर्क है इक्वल और इक्विवेलेंट के बीच में। इक्वल और इक्विवेलेंट को हम लोग इस प्रकार से यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अभी मैं सबसेट पढ़ाऊंगा तो सबसेट के साथ भी मैं यहाँ पर इक्वल को थोड़ा सा रिलेट कराऊंगा, आपको समझ में आएगा कि एक और डिफिनीशन उसकी बनकर आएगी। मैं उसको सबसेट पढ़ाने के बाद आपको समझाता हूं। अगला देखिएगा, अगला हमारे पास जो टॉपिक है वो है वेन डायग्राम, क्योंकि यह सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट SET THEORY का होता है। वेन डायग्राम क्या है? वेन डायग्राम एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है किसका? एक से ज्यादा सेट्स या सेट से रिलेटेड जितने भी ऑपरेशंस परफॉर्म हो सकते हैं उन सभी का। इसके बारे में बताया गया कि इसको हम लॉजिक डायग्राम भी कह सकते हैं, इसको हम सेट डायग्राम भी कह सकते हैं। आप इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम यहां पर दे सकते हैं। इसका श्रेय जाता है जॉन वेन को, जो कि अराउंड 1880 के आसपास की बात है। वो भी इंस्पायर्ड थे with the Euler diagram. Euler mathematics के बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, जिन्होंने मैथमेटिक्स और साइंस की टेक्नोलॉजी की, साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बहुत बड़े-बड़े इन्वेंशंस किए हैं। अगर आप साइंस बैकग्राउंड के हैं, मैथ्स समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो आप यूलर्स को नहीं, मतलब यूलर्स के बारे में ऐसा हो ही नहीं सकता कि नहीं जानते होंगे। यूलर्स को बहुत भली बात जानते होंगे। यूलर से इंस्पायर्ड होकर के उन्होंने इस प्रकार का एक रिप्रेजेंटेशन किया कि अगर हमें किसी एक ग्रुप या ग्रुप्स, ग्रुप्स के कॉम्बिनेशन को कहीं पर एक्सप्लेन करना है तो थ्योरी की मदद से हम लोगों को समझा नहीं सकते प्रॉपरली, हमें उसके लिए फिगर का सहारा लेना पड़ता है। फिगर की मदद से हम लोग बड़े से बड़े क्रिटिकल डेटा को आसान तरीके से लोग के सामने रिप्रेजेंट कर सकते हैं और बड़े से बड़े ऑपरेशंस को इजीली हैंडल कर सकते हैं। इसके लिए जॉन वेन ने वेन डायग्राम इन्वेंट किया और उसके अंदर कुछ स्पेशल सिंबल्स या फिगर का यूज करके उन्होंने बड़ी सी बड़ी क्रिटिकलिटी को रिमूव किया। मैं आपको बताता हूं कि वेन डायग्राम के अंतर्गत अगर हम वेन डायग्राम की बात करें तो वेन डायग्राम के बारे में मैंने बता दिया। वेन डायग्राम के अंतर्गत दो प्रकार के सिंबल्स का प्रयोग किया जाता है। एक तो सर्कल का यूज किया जाता है, सर्कल और दूसरा रेक्टेंगल का यूज किया जाता है। मैं एक एक के बारे में पहले समझा देता हूं कि सर्कल और रेक्टेंगल का प्रयोग कैसे किया जाता है। सर्कल के, सर्कल का यूज किया जाता है टू कलेक्ट या to represent, to represent one set. एक सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए सर्कल का यूज किया जाता है। दूसरा फिगर हमारे सामने है रेक्टेंगल। दूसरा फिगर है हमारे सामने रेक्टेंगल। रेक्टेंगल को हम लोग कहते हैं आयत, आपको पता है अच्छी तरह से, इसको हम वृत्त कहते हैं और इसको हम लोग आयत कहते हैं। यह जो रेक्टेंगल अर्थात आयत होता है, यह कंटेन करता है मोर देन वन सर्कल। यह एक से अधिक सर्कल अर्थात एक से अधिक सेट को कंटेन करता है। Contain more than one circle. Circle का मतलब सेट्स, एक से ज्यादा सेट्स को होल्ड करता है, अर्थात इट होल्ड या इट रिप्रेजेंट्स। यह किसको रिप्रेजेंट करेगा? इट रिप्रेजेंट्स यूनिवर्सल सेट। यह यूनिवर्सल को रिप्रेजेंट करेगा। मैं आपको एग्जांपल लेके छोटे से दिखा देता हूं कि आपको सारी बातें समझ में आ जाए। मतलब जब हमें किसी एक सेट या सेट से रिलेटेड ऑपरेशंस को हैंडल या सॉल्व करना है तो उस दौरान हमें सेट को और सेट से रिलेट करते हुए यूनिवर्सल सेट दोनों को एक फिगर के माध्यम से दिखाना पड़ता है। जैसे मान लीजिए एक से ज्यादा ग्रुप हैं, हर ग्रुप के बीच कुछ ना कुछ कॉमन सिचुएशन है, कुछ ना कुछ कॉमन एलिमेंट्स है। इस दौरान आप उन्हीं एलिमेंट्स को बार-बार रिपीट करने के बजाय एक ऐसी जगह पर लिख देते हैं जो कि पहले सेट्स को भी डिनोट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा, दूसरे को भी, तीसरे को भी, और उस पूरे ग्रुप या पूरी सराउंडिंग को भी। मतलब अगर हमें सेट्स को केवल दिखाना है तो हमें सर्कल का यूज करना होता है, बट ये सारे के सारे सर्कल रखे किसके अंतर्गत जाते हैं? किसी रेक्टेंगल के अंतर्गत रखे जाते हैं जो कि यूनिवर्सल सेट को रिप्रेजेंट करने का काम करता है। एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम वेन डायग्राम के अप्रोच को समझते हैं कि किस प्रकार से यह बड़ी सी बड़ी क्रिटिकलिटी को रिमूव करने में हेल्पफुल होता है। सपोज करिए मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया, मान लीजिए मैंने लिखा ए, ए के पास यहाँ पर सपोज करिए ए बी सी डी, इस प्रकार से चार एलिमेंट्स थे। एक हमारे पास बी था, बी की बात अगर हम लोग करें तो यहाँ पर बी सी ई एफ हमारे पास कुछ एलिमेंट्स थे। और अगर हमने एक यू यहाँ पर कंसीडर किया जिसको हम यूनिवर्सल कहेंगे, जो कि A B C D E F, मान लीजिए जी तक भी है, इस तरह के कुछ एलिमेंट्स इसके पास हैं। इसको देखने के दौरान जब मैंने वेन डायग्राम की प्लानिंग करी तो वेन डायग्राम में आप देखिए किस प्रकार से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा सभी लोग। हमने सबसे पहले यहाँ पर रेक्टेंगल बनाया, जैसा मैंने आपसे कहा था। रेक्टेंगल किसको होल्ड करेगा? यूनिवर्सल को होल्ड करेगा, इसलिए सबसे पहले यू लगा दिया। अब मैंने अनुभव किया कि दो सेट्स मेरे पास हैं और मेरा जो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव है कि इन जो एलिमेंट्स जो बार-बार रिपीट किए गए हैं उनको मैं एक ही बार लिखूंगा, वह ए के लिए भी काम करेंगे, बी के लिए भी काम करेंगे, यूनिवर्सल के लिए भी काम करेंगे। तो सबसे पहले मैंने इस प्रकार से, क्योंकि इन दोनों के बीच कुछ कॉमन है, तो मैंने यह स्ट्रक्चर जनरेट कर दिया, इस स्ट्रक्चर को बना दिया।
अब यह सेट ए है, यह सेट बी है। अब अगर हम इस रीजन की बात करें तो यह रीजन वह होगा जो दोनों के एलिमेंट्स को कंटेन करेगा, मतलब यह कॉमन एलिमेंट्स के लिए यहाँ पर लिखा जाएगा। इसकी बात अगर हम करें तो हम यह ओनली ए के लिए होगा, मतलब वो एलिमेंट्स होंगे जो केवल ए में रहते होंगे। यहाँ पर अगर जो एलिमेंट्स आएंगे वो केवल बी के एलिमेंट्स आएंगे, ओनली बी। और जो इधर के रीजन में बाकी रेक्टेंगल में कहीं भी लिखे जाएंगे वो लिखा जाएगा not in A, not A and B, ना तो ए में रहेंगे ना तो बी में रहेंगे, केवल यूनिवर्सल के पार्ट रहेंगे। अब सबसे पहले मैंने कॉमन ढूंढा, तो कॉमन की बात अगर हम लोग करें तो यहां पर देख रहे हैं कि बी कॉमन है, सी कॉमन है, तो बी और सी को हमने उठा के बीच में रख दिया। अब इसका बी सी गया तो बचा क्या, देखिए ए बच रहा है, डी बच रहा है, जो कि केवल ए में है। इसी तरह से इसका अगर बी सी चला गया तो यहां पर क्या बच रहा है, ई बच रहा है, एफ बच रहा है। अब मैंने देखा कि A B C D, A B C D E F तक हो चुका है, जी और हम लोग कहीं पर प्रेजेंट कर दें तो यह पूरा कॉम्बिनेशन तैयार हो गया। इस कॉम्बिनेशन में अगर हमें ए बी सी डी या हम ए के एलिमेंट्स की बात करेंगे हम इतना पूरा ले लेंगे, इसको गायब कर देंगे। अगर हम बी के एलिमेंट्स की बात करेंगे तो इतना पूरा ले लेंगे, इसको गायब कर देंगे। इस प्रकार से अगर मुझे उन कॉमन एलिमेंट्स को लेना हो जो कि ए बी और ए बी में दोनों में हो, तो हम लोग इसको ले लेंगे, इधर का रीजन और उधर का रीजन गायब कर देंगे। एक और एग्जाम्पल की मदद से इस पूरे प्रोसेस को हम समझेंगे। जैसे मैंने मान लीजिए यूनिवर्सल ले रखा है, ए ले रखा है, बी ले रखा है, सी ले रखा है। इस पूरे को रिप्रेजेंट करा जाएगा अगर वेन डायग्राम में, तो हम वेन डायग्राम की प्लानिंग देखिए उसी प्रकार से करेंगे जैसे अभी मैंने आपको समझाया था। हम यहां पर भी एक रेक्टेंगल जनरेट करेंगे। सबसे पहले उस रेक्टेंगल के बारे में बताएंगे कि इसके पास एक से लेकर दस तक के सभी एलिमेंट्स होंगे जो कि अलग-अलग सेट्स में बटे हुए हैं। ऐसे समुच्चयों में हैं जिसपे हम देख रहे हैं कि कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो तीनों में हैं, कुछ एलिमेंट्स केवल दो में हैं, मतलब चाहे वो ए बी में हो, चाहे बी सी में हो, चाहे ए सी में हो। तो मैंने इसकी प्लानिंग कुछ इस प्रकार से कर दी। ये देखिए बनाने का प्रोसेस इस तरह के कभी भी कॉम्बिनेशंस को अगर हम देखें या फेस करें तो। अब आप ध्यान दीजिए, यह सेट ए है, यह सेट बी है और यह सेट सी है। सर्वप्रथम हम उस एलिमेंट्स का चुनाव करेंगे, सिलेक्शन करेंगे जो कि प्रत्येक में है। जैसे मैंने देखा टू सब में है तो टू को उठा के मैंने यहां रख दिया। अब मैं यहां पर नोटिस करूंगा उन एलिमेंट्स को जो कि केवल ए और बी में है। अगर हम ए और बी की बात करें तो फोर को मैं देख रहा हूं जो ए और बी में ही केवल है, बाकी इसके पास सेवन एट नाइन है, इसके पास वन सिक्स नाइन है। टू फोर का काम खत्म हो रहा है, तो मतलब मैंने नोटिस किया यहां पर मैं फोर लिख सकता हूं। अब हम ए के साथ क्या ऐसे एलिमेंट्स भी देख रहे हैं जो केवल सी में है? यस, यहां पर सिक्स है, यहां भी सिक्स है, तो मैं उस एलिमेंट को यहां लिख देता हूं जो केवल ए और सी में है। क्या कुछ ऐसे भी हैं जो केवल बी और सी में हैं? मैंने इस चीज को जब नोटिस किया तो मैं देख रहा हूं यहां सेवन है, यहां सेवन है, तो मैंने उठा के यहां पर सेवन भी रख दिया।
अब हम चलते हैं एलिमेंट्स को बाकी दिखाने के लिए। अब ओनली का नंबर आता है। जैसे अगर ए की बात किया जाए तो उसके पास कुल पाँच एलिमेंट्स थे, आप अनुभव कर रहे हैं, नोटिस कर रहे हैं, पाँच में तीन खत्म हो चुके हैं, टू फोर सिक्स आपके कवर हो चुके हैं, टू फोर सिक्स कवर है तो वन और नाइन इसका बचा हुआ है। इसी तरह से इसकी बात अगर किया जाए तो टू फोर सेवन फिनिश हो चुका है बी का, तो बचा कौन है, एट बच रहा है, टेन बच रहा है। इसी तरह से इसकी बात अगर हम करें तो टू सिक्स सेवन ओवर हो चुका है, तो बचा कौन है, फाइव बच रहा है। अभी अगर मैं नोटिस करूँ तो one two four five six seven eight nine ten over हो चुका है, केवल एक एलिमेंट बच रहा है थ्री, जो कि not in A B C, मतलब ना तो ए में है, ना बी में है, ना सी में है। अब आपको अगर मैं एक्सप्लेन करके बताऊँ तो आप इतना समझ गए होंगे कि यह रीजन वह है जो कि केवल ए में लाई करता है, केवल ए के पास रहता है। यह रीजन वह है जो कि ए एंड बी में रहता है, मतलब ए और बी में रहता है। यह रीजन वह है जो कि A only in C, only in C मतलब केवल सी में रहता है। यह रीजन वह है जो कि ए एंड सी में रहता है, ए एंड सी में रहता है। इसकी बात अगर हम लोग करें यहाँ पर तो यह बी एंड सी में रहता है, बी एंड सी के एलिमेंट्स हैं। यह आप देख पा रहे हैं कि ओनली बी है, जबकि अगर हम इसकी बात करें तो यह ए बी एंड सी में है। अब आपने एक चीज नोटिस किया, यह डायग्राम किसी को दिखाने पर इसकी कंपैरिजन में वह जल्दी से चीजों को ट्रेस कर पाएगा, समझ पाएगा। जो ऑब्जेक्टिव है वेन डायग्राम का कि क्रिटिकलिटी जो थी यहाँ पर कंफ्यूजन थे, जो इतने सब कुछ लिखे हुए थे, उसको इसने रिमूव कर दिया, खत्म कर दिया। तो यह खत्म करने के बाद यह सिस्टम हमारे सामने वेन डायग्राम का आ रहा है, जो कि आपकी इस प्रॉब्लम को दूर कर रहा है। अब यह यूज किया जाएगा आगे चल करके डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस में, सेट्स के रिप्रेजेंटेशन में, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के दौरान आप इसका बहुत ज्यादा यूटिलाइजेशन करेंगे, यूज करेंगे। आई होप यह क्लियर हुआ होगा कि कैसे वेन डायग्राम डेवलप किया जाता है। अब आगे बढ़िए, जैसे अगला सेट का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको हम लोग subset and proper subset. This is the most important part in the set theory कि सबसेट क्या है और प्रॉपर सबसेट क्या है। मैंने इसका डिस्कशन अभी थोड़ी देर पहले आपसे किया था, तब जब हम लोग क्या पढ़ रहे थे, इक्वल एंड इक्विवेलेंट पढ़ रहे थे। इक्वल की डेफिनेशन भी सबसेट से एक्सप्लेन की जाती है। मैं आपको सबसे पहले सबसेट बताता हूं कि सबसेट क्या है। तो सबसेट की डेफिनेशन को पहले समझिए। अगर मैं कंसीडर करूं एक सेट, दो सेट मैंने कंसीडर किया, कंसीडर एनी टू सेट्स। अगर मैंने दो सेट्स लिए ए एंड बी, अगर मान लीजिए मैंने दो सेट्स लिया ए और बी, मैंने नोटिस किया, मैं यहां पर बात कर रहा हूं if each elements elements of A also in B, also in B. कहने का अर्थ हुआ यदि प्रत्येक अवयव ए के बी में भी हैं, मतलब ए के सारे अवयव अगर बी में भी हैं तो ए सबसेट है बी का। ए सिंबल होता है सबसेट का, यह सबसेट है बी का, मतलब right now A is the subset of B. और इसी समय मैं कह सकता हूं कि B is the, B is the superset, B is the superset of A. B A का सुपरसेट है। जैसे दो लोग हैं, दो में एक इस टाइप का रिलेशन है कि जो काम पहला व्यक्ति कर सकता है वह सारा काम दूसरा कर सकता है, साथ साथ दूसरा कुछ अन्य काम भी कर सकता है। मतलब ए अगर पहला एलिमेंट्स है, पहला सेट है, बी दूसरा सेट है, तो हम यहां पर कह सकते हैं इस, इस कंडीशन के हिसाब से ए के पास जितनी अथॉरिटी या जितने भी वर्किंग एबिलिटी है वो सारी वर्किंग एबिलिटी और अथॉरिटी बी के पास भी है, बी के पास कुछ अतिरिक्त भी है, यह है या नहीं अलग चीज है, लेकिन ए के सारे अवयव अगर बी में हैं तो जितनी शक्ति ए के पास है वो सारी की सारी शक्ति अगर बी के पास है तो ए सबसेट हुआ बी का। जैसे अगर आप एग्जांपल लें, एक कॉलेज की बात अगर हम करें तो principal and teacher, teacher is the subset of principal, directly हम लोग ऐसे कह सकते हैं। हम इस तरह से इसको बहुत ज्यादा हम इसमें डिस्कशन का पॉइंट नहीं लेना चाहते, बस केवल समझाने के मुद्दे से आपको बता रहे हैं। जैसे अपने कंट्री की बात करें तो आप देख रहे हैं centre, central government govern each all of the states in the country. तो जितने भी अलग-अलग स्टेट्स हैं, you can say they are all the subset of central government. वो सबके सब सेंट्रल गवर्नमेंट के क्या हैं, सबसेट हैं। जबकि central government is the superset of all the states, वो सबकी क्या है, सुपरसेट है। यही चीज मैं यहां पर बताना चाहता था। अगर ए के सीधे सीधे शब्दों में, अगर ए के सारे अवयव बी में हैं तो ए सबसेट है बी का, बी सुपरसेट है ए का। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए मैंने लिखा एक सेट ए, ए के पास है मान लीजिए ए बी सी, एक सेट दूसरा बी है, उसके पास सपोज करिए A B C D E है। अब मैंने देखा कि ए के सारे एलिमेंट्स बी में हैं, इसलिए A is the subset of B. अब यहां पर मैं कह सकता हूं ए बी का सबसेट है। सबसेट का एक्चुअल सिंबल यहां पर क्या होता है, यह वाला होता है। यह इक्वलिटी को दिखाने के लिए होता है, मतलब वह उससे कम है या उसके बराबर है, मतलब उसका सब कुछ अगले के पास है तभी वह सबसेट है। यह सबसेट की डेफिनेशन और एग्जाम्पल का प्रोसेस होता है जो मैंने आपको समझाया। एक दूसरा शब्द लिखा है प्रॉपर सबसेट। अब एक तो होता है, जैसे आप ऐसे समझिए, एक तो होता है डॉक्टर और एक होता है particular for any special condition. जैसे आप सुनते होंगे शहर के बड़े-बड़े डॉक्टर होते हैं, कोई न्यूरोलॉजिस्ट है, कोई साइकियाट्रिक है, कोई बोन स्पेशलिस्ट है, कोई कार्डियोलॉजिस्ट है, अलग-अलग प्रकार के होते हैं। वो केवल एक ही पर्टिकुलर रोग को देखते हैं। जैसे अगर आप उनके पास किसी बोन स्पेशलिस्ट के पास हार्ट की प्रॉब्लम लेके जाएँगे तो नहीं देखेगा, वो कहेगा हमको नहीं पता है, इसके बारे में आप किसी कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाइए। तो वो पर्टिकुलर किसी एक ही रोग को देखते हैं। लेकिन कुछ ऐसे डॉक्टर होते हैं, आपने देखा होगा, अनुभव किया होगा, जिनके पास हर रोग का मर्ज होता है। आप उनके पास कभी जाइएगा तो चाहे आपको जो है जो कुछ भी हुआ है उसका इलाज वो कर देते हैं। वो स्पेशलिस्ट नहीं होते हैं किसी चीज में। अगर आप किसी एक टीचर से सोचिए कि वो सारे सब्जेक्ट्स आपको हिस्ट्री भी पढ़ा दे, हिंदी भी पढ़ा दे, मैथ्स भी पढ़ा, तो वो स्पेशलिस्ट नहीं है किसी एक चीज में, इसलिए वो सारे पढ़ा लेता है। आप इसको समझने की कोशिश करिएगा। तो यहाँ पर स्पेशलिस्ट की बात होती है, मतलब वह जैसे अगर हमने यहाँ पर अगर लिखा है सबसेट, तो सबसेट का मतलब उसके एलिमेंट्स उसमें हो सकते हैं, साथ-साथ दोनों बराबर भी हो सकते हैं। तो दो डेफिनेशन इसकी बनकर आती है कि ए बी का सबसेट भी है और ए बी के बराबर भी हो सकता है। सबसेट होने के साथ-साथ बराबर भी हो सकता है। लेकिन अगर हम केवल सबसेट की बात करें तो नीचे का सिंबल हटाना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको समझाऊँगा अबाउट द प्रॉपर सबसेट, तो आपको सारी बातें समझ में आएगी। प्रॉपर सबसेट के साथ भी आप देख रहे हैं सबसेट शब्द जुड़ा हुआ है, अर्थात वह सबसेट तो है। जैसे हमने कहा A is the proper subset of B, ध्यान देना यह जो सिंबल है वह प्रॉपर सबसेट का है, अर्थात हिंदी में हम इसको उचित उपसमुच्चय कह सकते हैं। यह प्रॉपर सबसेट है। जैसे अगर मान लीजिए मैंने दो सेट लिया, एक लिया ए वन टू थ्री, एक दूसरा लिखा मैंने बी, मैंने कहा कि वन टू थ्री। अब आप सोचो ए सबसेट है बी का, यस है, बी भी तो सबसेट है ए का। अगर ऐसा है बी भी सबसेट है ए का, ए भी सबसेट है बी का, तो इस डेफिनेशन को आप कह सकते हैं कि ए इक्वल है बी के, मतलब ए और बी आपस में बराबर हैं। जब मैंने इक्वल सेट बताया था तो उसकी एक डेफिनेशन यह भी हो सकती है कि दोनों सेट एक दूसरे के सबसेट हों तो दोनों सेट इक्वल अर्थात समान समुच्चय कहलाते हैं। अब आपने देखा इस दौरान अगर हम इसकी बात करें ए सबसेट है बी का, यस बी भी सबसेट है ए का, अर्थात ए दोनों सबसेट तो हैं बट प्रॉपर नहीं है। प्रॉपर नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि इनके पास दो डेफिनेशन अर्थात यह दो नेचर को फेस करते हैं, दो नेचर से बिलोंग करते हैं। अगर एक केवल सबसेट होते, केवल सबसेट होते तो इक्वल नहीं होते, तो उनको हम सबसेट तो कह सकते थे, साथ-साथ जरूरत पड़ने पर प्रॉपर भी कह सकते थे। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे मान लीजिए मेरे पास है एबीसी, मेरे पास है एबीसी, यहां पर अगर सपोज करिए आपके पास है A B C D E. अब इस दौरान अगर मैं कहूँ कि A is the subset of B तो आप एक्सेप्ट करिए यस है।
आपसे मैं कहूँ A the proper subset of B, आप कह दीजिए बिल्कुल है, क्योंकि ए के सारे एलिमेंट बी में हैं और A is not equal to B, A B के बराबर नहीं है। याद रखिएगा, ए सबसेट तो रहे बी के, बट ए बी के बराबर ना रहे, तब जाकर के हम कह सकते हैं कि वह सेट दूसरे सेट का प्रॉपर सबसेट है। अन्यथा सबसेट तो सब हो सकते हैं, लेकिन प्रॉपर सबसेट होना एक अलग कंडीशन है। आप इसको समझिएगा, प्रॉपर में भी सबसेट शब्द जुड़ा हुआ है, उपसमुच्चय जुड़ा हुआ है, लेकिन वह केवल उपसमुच्चय रहेगा, इक्वल नहीं रहेगा। एग्जाम्पल के तौर पर एक और मैं लेता हूं। मैंने कहा एक सेट है ए, इसके पास है one two three four five. अब दूसरा भी एक सेट है बी, इसके पास है two three one four five. मैंने ऑर्डर थोड़ा सा बदला है। अब मैं कहूं कि A is the subset of B, आप कह दो यस बिल्कुल है। आपसे मैं पूछूं कि B is the subset of A, आप कहोगे सर यस, क्योंकि ए के सारे एलिमेंट्स बी में है, बी के सारे एलिमेंट्स ए में है। मैं कह दूं A is the proper subset of B, आप कहोगे सर नहीं है, क्योंकि ए बी के ए के एलिमेंट्स बी में तो हैं, बट ए बी के बराबर भी है। दो डेफिनेशन काम कर रही है, इसलिए यह प्रॉपर सबसेट नहीं है। B is the proper subset of A, आप कह दो सर बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि बी के सारे एलिमेंट्स भी अगर ए में है तो चलो ठीक है, लेकिन बी भी बराबर है ए के, इसलिए यह दोनों प्रॉपर सबसेट को फेस फॉलो नहीं कर सकते हैं, प्रॉपर सबसेट की कंडीशन में नहीं आते हैं। दूसरी डेफिनेशन देखिए, दूसरा एग्जाम्पल, मैंने कहा A is equal to one two three four और दूसरा है मेरे पास B one two three four five. अब मैं कह दूं कि A is the subset of B, आप कहोगे सर बिल्कुल यस। मैंने कहा A the proper subset of B, तो आप कह दो सर यस, प्रॉपर भी है, ए बी का प्रॉपर है, ए बी के क्योंकि बराबर नहीं है, A is not equal to B, इसलिए मैंने कहा यह सबसेट तो है, साथ साथ इसके पास एक और डेफिनेशन हो सकती है, प्रॉपर भी है, मतलब उचित समुच्चय भी है, उचित उपसमुच्चय भी है। इस चीज को याद रखिएगा, आपको समझ में आना चाहिए। अर्थात आपको यह ध्यान में रखना है कि इक्वलिटी का चांस ना बन पाए, तभी वह आपका प्रॉपर सबसेट है। बढ़ते हैं, इस चीज को समझ में आया होगा, आप लोगों ने समझा होगा। अब यहां पर जो अगली डेफिनेशन यहां पर बनकर आती है वो आती है पावर सेट की। पावर सेट एक बहुत स्पेशल कंडीशन होता है सेट थ्योरी का, इसको भी हम लोग अगर यहां से समझ कर चलेंगे तो सबसे अच्छी सिचुएशन में रहेंगे। अब आप देखिए क्या होता है पावर सेट। मैंने एक डेफिनेशन लिखा, द पावर सेट, ध्यान दीजिएगा, the power set of any set A is denoted by, इसको हम प्रदर्शित कैसे करते हैं ध्यान दीजिएगा, denoted by P of A, P of A, P of A क्या होगा पता है, that is The set of set of each possible each possible subset subset of set A. मतलब जो सेट हमको ए दिया गया है, उस सेट ए के, उस सेट ए के जितने पॉसिबल सबसेट हो सकते हैं, उन सभी सबसेट का सेट होगा। मतलब ऐसे समझिए, यह नाम पावर है तो सही में अपनी पावर या स्ट्रेंथ को दिखाने की बात कर रहा है। कोई एक जनरल सेट लीजिए, उस सेट से लेकर आप कितने नए नए सेट बना सकते हैं, उसको पावर सेट कहते हैं। जैसे मान लीजिए क्लास है, क्लास में दस बच्चे हैं, दस बच्चों की एक क्लास एक प्रॉपर क्लास है। अब हमने क्या किया कि दस में से एक को उठा के एक दूसरी क्लास में बैठा दी, एक नई क्लास बन गई। दो को उठा के कहीं बैठा दिया, दो एक और नई क्लास बन गई। तीन को उठा के कहीं बैठा दिया, एक नई क्लास बन गई। नौ को उठा के कहीं बना बैठा दिया, एक नई क्लास बन गई। उन दस बच्चों की मदद से आप ऐसी कितनी कक्षाएँ बना सकते हैं, क्योंकि वो सारे के सारे आप ही के तो पार्ट हैं, यहीं से तो निकल कर गए हैं। जैसे मान लीजिए एक पूरे इंस्टीट्यूशन में दस क्लासरूम बने हैं, अब दस क्लासरूम में अलग-अलग बच्चे बैठ के पढ़ रहे हैं। हमने क्या किया, इन सभी दस को उठाकर एक जगह पर एक दिन शिफ्ट कर दिया। हम ऐसे कह सकते हैं कि अगर हम अभी अलग-अलग कक्षाओं में खड़े हैं तो अलग-अलग सेट हैं, बाहर जब हम खड़े होंगे तो कहेंगे मेरा पूरा ग्रुप है जिसमें दस कक्षाएँ चलती हैं। अब इस दस कक्षाओं का जो ग्रुप है फला इंस्टीट्यूशन के नाम पर है, उस इंस्टीट्यूशन के सब के सब सबसेट हैं। आप ऐसे समझिए, they are are the subset of this set. अब मैंने उसी तरह से कहा कि अगर पर्टिकुलर सेट के एलिमेंट्स का प्रयोग करके हम नंबर ऑफ सबसेट्स बनाना चाहें और उन सभी सबसेट्स को उठा के एक पर्टिकुलर सेट के अंतर्गत रख दें तो उसी को हम पावर सेट कहते हैं। अब आप समझिए, इसके लिए सबसे पहला काम मुझे करना पड़ेगा कि किसी सेट के अंतर्गत कितने टोटल सबसेट हो सकते हैं या डिसाइड करें। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, आप लोग अपनी कॉपी में लिखिएगा, number of number of subset of a set of set is equal to two की पावर एन। हमेशा किसी भी सेट के अंदर कितने सबसेट हो सकते हैं, इसके लिए इस फार्मूले का यूज किया जाएगा। किसी सेट के अंतर्गत कितने सबसेट हो सकते हैं टू की पावर एन पे डिपेंडेंट होगा, जहाँ पे एन क्या होगा, number of elements in the set, number of elements in the set, मतलब उस सेट में कुल कितने अवयव हैं उसको हम टू की पावर पे अप्लाई कर दें तो जो नंबरिंग होगी वही नंबर ऑफ सबसेट होगा। अब उन सभी सबसेट्स को आप डिजाइन करिए और एक सेट पे उठा के रख दीजिए तो उसी को हम पावर सेट कहेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको दिखाता हूँ, अभी समझ में आ जाएगा। मान लीजिए मैंने एक सेट लिया ए, जिसके पास एलिमेंट सपोज करिए वन एंड टू है। कितने एलिमेंट्स है? दो। मुझसे कहा गया एग्जाम में फाइंड पी ऑफ ए। आप पी ऑफ ए बताइए क्या होगा, पावर सेट पूछ रहा है। इसके लिए सबसे पहला काम मैंने नंबर ऑफ सबसेट फाइंड किया, नंबर ऑफ सबसेट फाइंड किया।
तो नंबर ऑफ सबसेट हो जाएगा टू की पावर टू, क्यों? क्योंकि दो ही एलिमेंट्स, अर्थात नंबर ऑफ सबसेट कितने बनेंगे? फोर बनेंगे, मतलब कुल चार सबसेट बनेंगे। चार सबसेट के साथ साथ मैं एक और कंडीशन यहीं पर आपको बता दूं, उसको भी आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। फाई, फाई मतलब null set, is the subset of, is the subset of every set. Her set का सबसेट होता है, मतलब किसी भी समुच्चय का जो फाई होगा वह जरूर भाग होगा, वह दिखता नहीं है लेकिन रहता सब में। अगर हम फाई की बात करें, phi the subset of this set, yes, this set is yes, मतलब कोई भी सेट आपको दिया गया है तो फाई उसका एक उप समुच्चय जरूर होता है। अब मैंने कहा कि यह जो सेट दिया गया है इसके हमको पी ऑफ ए अर्थात इसकी पावर हमें पता करनी है। पावर पता करने के लिए हम लोग यहां पर लिखेंगे पी ऑफ ए। अब हम इसके लिए देखिए सेट बनाने जा रहे हैं। सेट में हम अलग-अलग जितने पॉसिबल इसके सबसेट हो सकते हैं इनसे मिला करके उनकी बात हम टोटल यहां पर करेंगे। अर्थात हम किसी एक ऐसे सेट को बना सकते हैं जिसमें वन हो अर्थात एक एलिमेंट्स हो, किसी ऐसे सेट को भी बना सकते हैं जिसमें वन टू हो अर्थात दो एलिमेंट्स हो, किसी ऐसे सेट को भी बना सकते हैं जिसमें वन टू थ्री हो अर्थात तीन एलिमेंट्स भी हो। कुल इसके पास अगर दो एलिमेंट्स थे तो इनकी मदद से, जैसे अगर हम एक सेट बना दे, देखिए वन एलिमेंट मतलब उसमें एक रख दिया। अब आप बताइए यहां पर हम कोई ऐसा भी बना सकते थे, यहां पर थ्री तो है नहीं ना, तो छोड़िए, वन के लिए हम बना सकते थे, टू के लिए हम बना सकते थे। अर्थात हम पहले तो एक काम करेंगे, किसी का पहला सबसेट हम फाई ही रख देंगे, फाई रख दिया। दूसरे सबसेट में हम उस सेट के अलग-अलग एक-एक एलिमेंट्स को लेकर सेट बनाएंगे। एक-एक एलिमेंट्स को लेकर बनाया तो एक सेट देखिए वन आया, एक सेट जिसके पास केवल एक एलिमेंट टू है। देखिए ए भी एक नया सेट है, ए भी एक नया सेट है, और they are are the part of A, उसी के तो पार्ट है ना, ध्यान दीजिए उसी के पार्ट है। एक तीसरा सेट बनेगा जो कि वन टू और वन टू, केवल दो ही एलिमेंट हैं। अब एक तीसरा सेट भी हमारे सामने है। कुल मिला के अगर सेटों की बात किया जाए तो चार सेट टोटल बने। अब ये चार सेट की बात करें, यह भी उसका सबसेट है, अर्थात हम कह सकते हैं फाइव the subset of A. मैं कह दूं कि one is the subset of A, मैं कह दूं यहां पर two is the subset of A, और मैं कह दूं यहां पर one two is the subset of A. कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। मतलब ये जितने भी चारों मैंने लिए ये सब के सब ए के सबसेट थे। क्या और पॉसिबल ऐसे हो सकते हैं? नहीं, कुल चार ही बनकर आएंगे तब जब ए के पास केवल दो एलिमेंट्स हैं। यहां पर एक नई बात मैंने आपको बताई कि फाई सभी का प्रॉपर सबसेट है, इस बात को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। फाई सभी का सबसेट जरूर रहता है, इस बात को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, एक और एग्जांपल मैं ऐसे लेता हूं। सपोज करिए एक दूसरा सेट है मेरे पास जिसके पास है ए, बी और सी, तीन एलिमेंट्स टोटल है। मुझसे कहा गया एग्जाम में फाइंड पी ऑफ ए, आप पी ऑफ ए पता करिए।
अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, नंबर ऑफ सबसेट बताएंगे। Number of subset, number of subset क्या हो जाएगा, टू की पावर थ्री अर्थात एट होगा। कुल आठ यहां पर सेट बनेंगे, सबसेट बनेंगे। शुरुआत करिए, देखिए पी ऑफ ए के लिए हम लोग यहां पर प्लान कर रहे हैं। तो पहला मैंने कहा था फाइव ही होगा। अब आप एक एक एलिमेंट्स पहले लेकर सेट बनाइए। देखिए ए लिया मैंने, बी लिया मैंने, एक एक लेकर बनाइए, सी लिया मैंने, चार बन गए टोटल। अब दो दो लेके बनाइए। दो लेके बनाने के दौरान जैसे पहले को उठाइए, उसको फिक्स करके बाकी जितने पेयर हो उसको बना लीजिए। ए के साथ बी बनेगा, ए के साथ सी बनेगा। चलिए ए का काम हो गया। अब बी से शुरू करिए, ए को छोड़ दीजिए, बी के साथ सी बनेगा, आगे तो जा नहीं रहा है ना, बस छोड़ दीजिए। अब बी से मतलब डबल की पेयरिंग खत्म हो चुकी है। अब हम तीन के एलिमेंट्स, मतलब पहले जीरो लेंथ, फिर एक एक लेंथ, फिर दो दो की लेंथ, अब finally maximum length, maximum length A B C, यह भी तो सबसेट होगा। अब टोटल अगर मैं काउंट कर दूं तो जितने नंबर ऑफ सबसेट्स मैंने यहां पर बताए थे उतने ही सेट बनकर आए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, कुल आठ सेट बनकर आए। तो क्या समझा आपने कि फाई को इंक्लूड करके टोटल टू की पावर एन हम लोग सबसेट किसी भी सेट के बना सकते हैं। अगर ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप नंबर ऑफ सबसेट बता सकते हैं, साथ साथ उन सबसेट्स को डिजाइन कर सकते हैं। एक यहीं पर नया शब्द हम आपको और बता दें, नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट। अब आप ध्यान दीजिएगा, नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट। अब प्रॉपर सबसेट में आप जानते हैं उस सेट को हम सबसेट नहीं कह सकते हैं जो इक्वल है। जैसे अभी हम सबसेट की बात कर रहे थे तो मैं अंतिम में उनकी मैक्सिमम लेंथ से भी सेट बनाता था। जैसे अभी पिछले में हमने वन टू थ्री लेके बनाया, पिछले में उसके पहले ए बी को लेके बनाया, तो जो मैक्सिमम लेंथ को लेकर बनाया जाता है वह एक्चुअली दिए गए सेट के ही बराबर होता है और प्रॉपर कभी बराबर को होल्ड करता नहीं है। इसलिए इसके पास नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट टू की पावर एन तो होगा, बट उसमें से एक घट कर आएगा। जैसे अभी एग्जाम्पल में जो भी थे, सपोज करिए यही था। अब मान लीजिए मैं इसमें कहता कि आपको प्रॉपर सबसेट क्या होंगे, कौन कौन से होंगे, तो प्रॉपर सबसेट की अगर हम बात करें तो प्रॉपर सबसेट कौन कौन से होंगे, यही छोड़कर बाकी सब होंगे। अर्थात टू की पावर थ्री माइनस वन, मतलब एट में से वन निकलेगा तो सेवन होंगे। आप काउंट कर लीजिए। इसके पहले वाले की बात करें, अगर हम यहां पर प्रॉपर सबसेट आपसे कहते हैं तो प्रॉपर सबसेट इसको छोड़कर अर्थात टू की power two minus one means three हो जाता प्रॉपर सबसेट। इसलिए कभी अगर प्रॉपर सबसेट पूछे तो उसको भी हम लोग यहां पर नेमिंग कर सकते हैं, टोटल नंबर ऑफ सबसेट पूछे तो उसको भी हम कर सकते हैं और उसको हम एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। तो यह बात I hope आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब मैं आगे बढ़ता हूं। आगे बढ़ेंगे तो हम लोग यहां पर कुछ और बातें यहां पर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम आपके सामने आज कुछ इस चीज को भी सोच रहे हैं कि यहां पर इतना हम कवर एटलीस्ट करा दें, जिसमें हम ऑपरेशन ऑफ सेट्स आपको बताएंगे। ऑपरेशन में जैसे जनरल मैथमेटिक्स में नंबर के ऊपर जोड़ घटाव गुणा भाग इस प्रकार की प्रक्रियाएं फॉलो कराई जाती हैं, वैसे यहां पर यूनियन कराया जाता है, इंटरसेक्शन कराया जाता है, डिफरेंस कराया जाता है, कॉम्प्लीमेंटेशन कराया जाता है। इसके बाद मैंने लिखा है कॉम्प्लीमेंटेशन के बाद कार्टेशियन प्रोडक्ट भी होता है। ये सब जनरल ऑपरेशंस होते हैं। इन ऑपरेशंस को मैं एक एक करके आपको समझाता हूं, ध्यान से आप लोग समझने की कोशिश करिए। सबसे पहले मैंने लिया यूनियन ऑफ सेट्स। ध्यान देना, यूनियन ऑफ सेट्स। यूनियन का मतलब क्या है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। इसको संघ समुच्चय जनरली कहते हैं। दो समुच्चयों के बीच का एक ऐसा समुच्चय, मतलब दो हमारे पास, जैसे आप जनरल बात करें नंबर्स की, मैंने कहा एक, एक नंबर मेरे पास ए है जो कि टू है, एक बी है जो कि थ्री है। अगर मैं कह दूं कि क्या होगा ए प्लस बी, तो आप कहोगे सर सी होगा, और सी का मान two plus three means five होगा। मतलब एक सेट ए था, एक सेट ए था, एक सेट ए नया बनकर आया जो कि इन दोनों के जोड़ के बराबर है। अर्थात अगर मुझे दो समुच्चय दिए गए हैं, उन दोनों समुच्चयों के बीच अगर मैं संघ समुच्चय स्टैब्लिश करूं, अर्थात यूनियन फाइंड करूं, एक नया समुच्चय भी मेरे सामने बनकर आएगा। इसको डिनोट हम कैसे करते हैं, हमने कहा कंसीडर, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, कंसीडर एनी टू सेट्स। अगर मैंने दो सेट लिए, सपोज करिए A and B, A and B, तो union between A and B, union of A and B is denoted by, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोगों को ये सारी बातें समझ में आएगी, डिनोटेड बाय, ये देखिए सिंबल है ए यूनियन बी, ए सिंबल है यूनियन का, इसको हम कह सकते हैं ए और बी, और मतलब क्या होता है अथवा, ए अथवा बी भी कह सकते हैं। इसकी डेफिनेशन समझिए, डेफिनेशन होगी x is such that x, x belongs to A और x belongs to B। ये हो गई टेक्निकल डेफिनेशन जो थ्योरी के माध्यम से समझ पा रहे हैं, मतलब इस टेक्निकल टर्म्स के स्टेटमेंट के माध्यम से समझ में आ रहे हैं। या हम इसको कह सकते हैं कि set, set of those elements, set of those elements which are, which are either in A or in B or in both। मतलब हम एक ऐसा नया समुच्चय बनाएंगे जिसके पास एलिमेंट्स या तो ए के होंगे, या तो बी के होंगे, या तो दोनों के होंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मैं इसका एक प्रॉपर एग्जाम्पल लेके समझाऊंगा तो प्रॉपर चीजें समझ में आएगी। मेरे कहने का अर्थ था कि हम एक ऐसा नया समुच्चय बनाएंगे दो समुच्चयों की हेल्प से कि उसके पास पहले के भी सारे एलिमेंट्स आएंगे, दूसरे के भी सारे एलिमेंट्स आएंगे, और दोनों में अगर कुछ कॉमन है तो वो भी आएंगे विदाउट एनी रिपीटिशन। इसको हम कहते हैं A R B. A R B, A अथवा बी का एक प्रॉपर सिस्टम है। अथवा को समझने का प्रोसेस मैं आपको समझाता हूं, उसको आप लोग समझिए।
अथवा मतलब आर को समझाने के लिए एक मैं थोड़ा सा ऐसा एक सिस्टम आपको बताता हूं, जैसे आप लोग ध्यान दीजिएगा तो आपको यह सारी बातें समझ में आएगी। जैसे आपने देखा होगा कि रिजर्वेशन, जब हम रेलवे रिजर्वेशन की बात करें या किसी भी प्रकार के रिजर्वेशन की बात करें, जैसे मान लीजिए रेलवे ने एक कंडीशन लगाई कि हम उसको रिजर्वेशन देंगे जो व्यक्ति या तो सीनियर सिटीजन हो या तो हैंडीकैप्ड हो। अब मान लीजिए एक व्यक्ति सीनियर सिटीजन है और एक व्यक्ति मान लीजिए हैंडीकैप्ड है, अब उसके पास कुछ कैंडिडेट्स अलग अलग जा रहे हैं, सपोज करिए यहां पर उसने उसको एक उसके यहां एक चेक लगा हुआ है, वह चेक करता है कि अगर कोई भी व्यक्ति सीनियर सिटीजन हो या हैंडीकैप्ड हो तो आप उसको जो है रिजर्वेशन अलाउ कर दीजिए। एक आदमी गया सपोज करिए, वह सीनियर सिटीजन था लेकिन हैंडीकैप्ड नहीं था, उसको रिजर्वेशन मिलेगा? यस, मिल जाएगा। एक दूसरा गया जो कि सीनियर सिटीजन नहीं है लेकिन हैंडीकैप्ड है, उसको भी रिजर्वेशन मिल गया। एक ऐसा व्यक्ति गया जो सीनियर सिटीजन भी है हैंडीकैप्ड भी है, उसको भी रिजर्वेशन मिल गया। एक ऐसा व्यक्ति गया जो ना तो सीनियर सिटीजन है ना तो हैंडीकैप्ड है, उसको कभी रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। मेरे कहने का अर्थ यहां पर यह था कि अगर वह केवल ए में लाई कर रहा है, बी में नहीं है, तब भी उसको एक्सेप्ट करेंगे। वह केवल बी में लाई कर रहा है, ए में नहीं है, तब भी उसको एक्सेप्ट करेंगे। अगर वह ए और बी दोनों में लाई कर रहा है तब भी उसको एक्सेप्ट करेंगे, आइदर this case. अगर वह दोनों में नहीं है तो भाई कोई चांस ही नहीं बनता उसको लेने का। जो मैं यहां पर बता रहा था आपको, मैं यूनियन बता रहा था, मैंने कहा उन समुच्चयों, उन अवयवों को समुच्चय के लिया जाएगा जो या तो पहले में है या तो दूसरे में है या दोनों में है, हम उनको उठा के यूनियन के अंतर्गत रख लेंगे। मतलब हम सभी अवयवों को होल्ड करेंगे, सभी एलिमेंट्स को हम लोग होल्ड करेंगे। इसलिए मैंने डिफिनीशन लिखा x is such that x, एक एक्स ऐसा एक समुच्चयों का समूह बनेगा जो या तो ए में है या तो बी में है। अथवा का मतलब ही यही होता है, अथवा का मतलब ही यही होता है कि स्कूल में, जैसे कॉलेज में, सॉरी स्कूल में टीचर ने बच्चे से कहा स्कूल में आना तो पेन लेके आना या पेंसिल लेके आना, तो बच्चा चाहे पेन लेके जाए तो भी अलाउड क्लास में, पेंसिल लेके गया तो भी अलाउड क्लास में, पेन पेंसिल दोनों लेके गया तो भी अलाउड है क्लास में, लेकिन ना तो पेन लेके गया ना पेंसिल लेके गया तो अलाउड नहीं है क्लास में। यही प्रोसेस यहां पर था जिसको हम समझ कर चलेंगे तो आपको यह बातें मैं समझा पाऊं। देखिए ध्यान से, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने कहा एक सेट ए है जिसके पास ए है, बी है, सी है, डी है, ई है। एक दूसरा सेट है बी, सपोज करिए, जिसके पास मान लीजिए ए है, सी है, ई है, एफ है, जी है, एच है। अब मैंने क्या किया, अगर हम ए यूनियन बी बना रहे हैं तो हम जो ए में है उनको लेंगे ओनली, जो बी में है उनको लेंगे ओनली, और जो दोनों में है उनको, जैसे ए में देखिए दोनों में है ले लिया, एक ही बार लिखा जाएगा। बी केवल ए में है लिख दिया, सी दोनों में है लिख दिया, डी केवल ए में है तब भी लिख दिया, ई दोनों में है, लिख दिया एक बार, एफ केवल बी में था, जी एच इसको उठा दिया। यह जो कॉम्बिनेशन बना वह कॉम्बिनेशन उन अवयवों को होल्ड कर रहा है जो ए में है केवल, बी में है केवल, या दोनों में है, उनको हम ए यूनियन बी के अंतर्गत लाके दिखा सकते हैं। I hope यह चीज समझ में आ गई होगी। अब हम आपको एक चीज और बताएंगे यूनियन पर ही, यूनियन ऑन वेन डायग्राम। हम अगर दो समुच्चयों का यूनियन कर रहे हैं, वो भी किसकी हेल्प से, वेन डायग्राम की, तो उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर पाएंगे। यहां पर जो दो समुच्चय हमको मिलेंगे उनकी तीन कैटेगरी बनकर आएगी। पहली कैटेगरी ध्यान दीजिएगा, when there are, there are some elements, elements are common in both, common in both. अगर ऐसे दो समुच्चय हमें मिले, जैसे मान लीजिए ए मिला बी मिला, जब कुछ एलिमेंट्स दोनों में कॉमन है, एक पहली कैटेगरी बनकर आएगी सामने। दूसरी कैटेगरी देखिए ध्यान से क्या बनकर आएगी, मतलब हमें दो ऐसे समुच्चय मिलेंगे जिनका हमसे यूनियन करने को कहा जाएगा जब उनके बीच कुछ कॉमन हो। When there are no elements, elements are common in both. कभी-कभी ऐसे भी दो मिलेंगे जब उनके बीच कुछ कॉमन ही ना हो। तीसरी कैटेगरी मिलेगी when, when one set is subset of other. मान लीजिए एक सेट दूसरे का क्या हो, उपसमुच्चय हो। तीन प्रकार की स्थिति से हमको अलग-अलग यहां पर सेट दिए जाएंगे जिनका हमको यूनियन करने को कहा जा सकता है। तो मैं एक-एक करके आपको समझाता हूं, आप लोग थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। मैंने कहा हम ऐसे दो समुच्चय ले रहे हैं जिनके बीच कुछ ना कुछ कॉमन है। तो एक सेट मेरा ए रहेगा, दूसरा सेट मेरा ए रहेगा, ये दोनों किसी रेक्टेंगल अर्थात यूनिवर्सल के अंतर्गत रहेंगे। अगर मुझे यहां पर यूनियन फाइंड करना है तो यूनियन यहां पर देखिए क्या होगा, भाई कॉमन रहेगा तो यह स्ट्रक्चर जरूर बनेगा, आपको पहले से बताया गया है। इस समय हम उसको भी लेंगे जो केवल ए में है, इस समय हम उसको भी लेंगे जो केवल बी में है, इस समय हम उसको भी लेंगे जो दोनों में है। अर्थात जो केवल ए में है वो भी जाएगा, जो केवल बी में है वो भी जाएगा, और जो दोनों में है वो भी जाएगा। जैसे अभी एग्जाम्पल हमने जो लिया, सपोज करिए हम एक सेट के अंदर कुछ ले रहे हैं, बीस दूसरे सेट के अंदर के कुछ ले रहे हैं। हमको पता है जो कॉमन है यहां रखे जाएंगे, जो केवल ए में है यहां रखे जाएंगे, जो केवल बी में यहां रखे जाएंगे। अगर आपने उन दोनों सेट्स को ऐसे प्रेजेंट कर दिया तो इस तरह से स्ट्रक्चर पर जितने एलिमेंट्स आएंगे उठा के रख लीजिए, वही आपका यूनियन हो जाएगा। ये सब लिए जाएंगे जितने भी छायांकित भाग में बनकर आ रहे हैं। जब अगर उनके बीच कुछ कॉमन सपोज करिए नहीं है, तो उनको प्रेजेंट कैसे मैं करूँगा, ध्यान दीजिए। मैं ए को एकदम अलग बनाऊँगा, बी को एकदम अलग बनाऊँगा। इस दौरान यह जो पूरा ए रहेगा वह भी आपका आएगा यूनियन में, और जो पूरा बी रहेगा वह भी आपका यूनियन में ही आएगा। अर्थात हम इसको ए यूनियन बी डायरेक्टली हम दोनों के एलिमेंट्स को बिना किसी रिपीटिशन के, बिना किसी चेंजेस के हम उठा के रख देंगे तो वही हमारा यूनियन कहलाएगा। तीसरा, मैंने जब कहा कि एक सेट सपोज करिए दूसरे का सबसेट है, मैंने कहा let A is the subset of B. अब इस दौरान देखिए प्रेजेंटेशन कैसे होगा। अगर मान लीजिए ए बी का सबसेट है तो आपको अच्छे से पता है बी सुपरसेट होगा, इसी बी के अंदर ही कहीं ए होगा। आपको पता है बी के अंदर ही कहीं ए होगा। अर्थात क्यों ऐसा होगा? क्योंकि पूरा का पूरा ए बी में मिलता है, ए के सारे एलिमेंट्स बी में हैं, तभी तो ए सबसेट है बी का। इस समय मैं अगर आपसे यूनियन कहूँगा तो पूरा ए तो रहेगा ही जो ऑलरेडी बी में है। अर्थात मैं कह सकता हूँ इस दौरान ए यूनियन बी जो होगा वो सुपरसेट अर्थात बी के बराबर होगा। ए यूनियन बी वह सुपरसेट बी के बराबर होगा। यहीं पर अगर बी सबसेट होता ए का, तो इस दौरान ए यूनियन बी जो होगा वह आपका सिंपली ए के बराबर अर्थात सुपरसेट ए के बराबर हो जाता। इस चीज को हम फिगर पे प्रेजेंट करके अलग-अलग करके समझ सकते हैं। I hope यह चीज क्लियर हुआ होगा कि कैसे अगर हम लोग दो सेट्स को फिगर पर प्लाट करेंगे और यूनियन ढूंढेंगे तो जितना मैंने सेटेड बता, इन तीन के अलावा और कोई सिचुएशन जनरेट नहीं होगी दो सेट्स के बीच में। ये तीन परिस्थितियाँ आपको फेस करने को मिलेगी। इन तीन परिस्थितियों को अगर हम अच्छे समझ लिए तो यूनियन निकालने में, वो भी सेट्स वेन डायग्राम की हेल्प से, हमें कभी प्रॉब्लम नहीं होगी। I hope यह चीज क्लियर हुई होगी, समझ में आया होगा। दूसरी चीज, intersection of two sets. Intersection of sets, हमने इसमें भी आपको डेफिनेशन देने की कोशिश करी, आप समझिएगा। हमने कहा consider, consider any pair of sets A and B. मैंने यहाँ पर फिर से दो सेट्स लिए ए और बी, मैंने दो सेट ए और बी लिया। Then intersection between A and B denoted by, देखिए ध्यान से मैं लिखूँगा यहाँ पर, now intersection between A and B is denoted by, ध्यान दीजिएगा, is denoted by A intersection B. देखिए कैसे डिनोट करेंगे, कुछ यह सिंबल होता है, अपोजिट यू लिख दिया जाता है उल्टा, यह इंटरसेक्शन का सिंबल है, यह इंटरसेक्शन का सिंबल है। इसकी डेफिनेशन में देखिए लिख रहा हूँ यहाँ पर, x is such that x, x belongs to A। यहाँ पर जो शब्द पिछले में यूनियन में और लिखा गया था, यहाँ पर मैं लिखूँगा and, and x belongs to B।
इसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं ए एंड बी। अगर हम इंटरसेक्शन लिख रहे हैं तो उसको एंड भी कह सकते हैं। एंड मतलब कंपलसरी सिचुएशन, जैसे हम अभी और में फ्लेक्सिबिलिटी दिए थे बच्चे को जो स्कूल में आया था, उससे मैंने कहा तुम चाहे क्या कहते हैं पेंसिल लेके आना, चाहे पेन लेके आना, चाहे दोनों लेके आना, कोई फर्क नहीं, स्कूल में अलाउड हो। बट अगर हम उसको कह दे नहीं तुम ड्रेस में आना और बैग लेके आना तभी आना, अब वो ड्रेस और बैग दोनों लेके आएगा तभी स्कूल में आएगा। केवल ड्रेस पहन के आया नॉट अलाउड, केवल बैग लेके आया नॉट अलाउड, दोनों नहीं आया तो बिल्कुल अलाउड नहीं है, दोनों लेकर आएगा तभी। अर्थात हम यहाँ पर कॉमन की बात कर रहे हैं, हम उन अवयवों को ले रहे हैं, those elements, those elements are taken, उन अवयवों को लिया जाएगा which are in both A and B, जो दोनों में है, मतलब पहले में है और दूसरे में है, उन्हीं अवयवों को लिया जाएगा इंटरसेक्शन के अंतर्गत। अर्थात हमें उभयनिष्ठ या हम कह सकते हैं कॉमन एलिमेंट्स को लिया जाएगा, मतलब हम उभयनिष्ठ अवयवों को लेंगे, वो हमारे इंटरसेक्शन के पार्ट होंगे। एक जनरल लॉजिक से अगर मैं इसको समझाऊं तो आपने देखा होगा कि हमारे देश में वोटिंग होती है, वोट दिया जाता है। वोटिंग की गवर्नमेंट ने एक कंडीशन बनाई, ये बनाई कि वही पर्सन वोट दे सकता है जिसकी नेशनैलिटी इंडियन हो और उसकी उम्र 18 से ज्यादा हो। अब वहाँ पर जो कमीशन है जो वोट ले रहा है, उसके पास जब कैंडिडेट गया वोट देने के लिए तो उसने चेक किया कि उसकी नेशनैलिटी इंडियन तो है बट 18 साल से कम उम्र है, तो उसको वोट के लिए अलाउड नहीं किया जाएगा। अगर मान लीजिए उसकी नेशनैलिटी इंडियन नहीं है, 18 साल से वह ज्यादा है, तो भी वोट के लिए अलाउड नहीं किया जाएगा। ना तो नेशनैलिटी इंडियन है, ना तो 18 साल से ज्यादा, कभी अलाउड नहीं किया जाएगा। हाँ, केवल उसी बंदे को अलाउड किया जाएगा जिसकी नेशनैलिटी भी इंडियन हो और 18 साल से ज्यादा उम्र भी हो। अर्थात मुझे उन अवयवों को लेना होता है जो ए और बी दोनों में है। अगर केवल ए में है, केवल बी में है, बिल्कुल नहीं है, तो बिल्कुल हम सेलेक्ट नहीं करेंगे। हाँ, अगर वो दोनों में है, ए में भी है और बी में भी है, तो हम उनको सेलेक्ट कर लेंगे, उनको हम चूज कर लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए मैंने ए लिया, सपोज करिए ए लिया मैंने, ए बी सी, बी लिया मैंने, बी सी डी ई। अब यहाँ पर अगर बात करूँगा मैं ए इंटरसेक्शन बी की, तो आपको दिख रहा होगा B and C common in both, तो B and C will be the A intersection B. यही ए इंटरसेक्शन बी के अंतर्गत लाई करेगा, ए इंटरसेक्शन बी में आएगा। आई होप यह चीज क्लियर हुई होगी। यह अभी बहुत ज्यादा डिटेल में होगा, लेकिन अभी केवल एक जनरल रूपरेखा आपके माइंड में सेट करने की मैं कोशिश कर रहा हूं। आई होप ये चीज आप समझ पा रहे होंगे। इसका भी मैं अगर वेन डायग्राम रिप्रेजेंटेशन देखूँ, देखिए इंटरसेक्शन, Intersection on Venn diagram. अब आपको इसमें भी दो सेट दिए जाएँगे और उन दो सेट्स जो आपको दिए जाएँगे उनका नेचर वही होगा जो मैंने यूनियन के दौरान आपको बताया। अर्थात पहला नेचर ये हो सकता है जो मैंने कहा, when there are some elements are common in both, अगर कुछ दोनों में कॉमन है, भाई ऐसे दो सेट आपको दिए जाएँगे जिनके बीच कुछ ना कुछ कॉमन है। दूसरी सिचुएशन आपको दी जाएगी when there are no elements, no elements are common in both, कुछ कॉमन ही नहीं दोनों में, ये सिचुएशन दी जा सकती है। तीसरी कंडीशन जो मैंने अभी दिया था, when, when one set is subset of other, one set is subset of other, एक सेट दूसरे का क्या हो, सबसेट हो। अब आप समझो यहाँ पर प्रॉपरली, जैसे मैं कॉमन की बात करूँ तो आपको पता है कि वेन डायग्राम पे उन दो सेट्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। एक सेट ए रहता है, एक सेट ए रहता है, यह यू रहता है। इस दौरान जो मैं सेट करूँगा वही जो सेडेड रीजन में रखूँगा वही A union A intersection B होगा। यह ए है, यह बी है। यह रीजन जो होगा वही ए इंटरसेक्शन बी है, वही इंटरसेक्शन बी है। मतलब आपको ना इस साइड का लेना है ना उस साइड का लेना है, जो कॉमन सिचुएशन में रेशियो में कॉमन पोजीशन में है उसी को हम लोग यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी की कैटेगरी में लेकर चलेंगे। दूसरा देखिएगा, मैंने कहा जब दोनों के बीच कुछ कॉमन ही ना हो तो आपको पता दोनों सर्कल अलग-अलग रखे जाते हैं। इस दौरान अगर मैं ए इंटरसेक्शन बी की बात करूँगा तो वह हमेशा फाई आएगा, कभी भी नल सेट ही आएगा जब उनके बीच कुछ कॉमन ही नहीं है, उस समय इंटरसेक्शन हमेशा क्या रहेगा, फाई रहेगा। तीसरी सिचुएशन, जब एक सेट दूसरे का सबसेट हो, लेट मैंने कहा A is the subset of B, अब इसका मतलब बी सुपरसेट होगा, बी के अंदर ए होगा, आपको पता है अच्छी तरह से, यह ए है, उसके ऊपर कौन है, बी है, मतलब ए बी में समाया है। अगर समाया है तो हम देखेंगे पूरा का पूरा ए ही तो कॉमन है, तो मैं लिख दूँगा यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी जो होगा वह सुपर नहीं बल्कि इस बार सबसेट के बराबर होगा। यूनियन के दौरान सुपरसेट के बराबर यूनियन बनता था, इंटरसेक्शन के दौरान सबसेट के बराबर इंटरसेक्शन बनेगा। अगर यहीं पर बी सबसेट ए होता, आप ए होता, तो जो ए इंटरसेक्शन बी होता वह आपका क्या हो जाता, बी के बराबर हो जाता। याद रखिएगा इसमें जो सुप, अ, जो सबसेट होगा वही ए इंटरसेक्शन बी होगा। इसको आप लोग लिख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। आई होप ये चीज क्लियर हुआ होगा कि अगर दो सेट दिए गए हैं, डायग्राम की मदद से उनको हम प्लाट करके उसमें से यूनियन और इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं। तीसरा ऑपरेशन देखिएगा आप सभी लोग, difference of two sets, difference of two sets.
दो सेट्स का अगर मैं डिफरेंस अर्थात अंतर देखूँ, देखिए एक चीज होता है योग और सॉरी एक होता है डिफरेंस और एक होता है सब्ट्रैक्शन। घटाव और अंतर में फर्क है। घटाव दो नंबर्स के बीच करने के दौरान आपको पता है कि पहले से मतलब इंडिकेट करना पड़ता है किसी से किसको घटाया जाए। डिफरेंस अर्थात पहले से दूसरे को घटा सकते हैं या दूसरे से पहले को घटा सकते हैं, मतलब डिफरेंस करने की बात यहाँ पर दो सेट्स के बीच में की जाएगी। अगर हम लोग डिफरेंस को कहें तो डिफरेंस मैंने पहले देखा यहाँ पर, मैंने लिखूं यहाँ पर consider any, consider any two sets, two sets A and B. अगर मान लीजिए मैंने दो सेट ए और बी लिए तो डिफरेंस बिटवीन देम, ध्यान देना सभी लोग, difference between them is denoted by, is denoted by A difference B, मतलब ए से बी का difference, B difference A, B difference A, और एक लास्ट होता है ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी। यहां पर जो अगला होगा वह आपका ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी कहलाएगा। सिमेट्रिक डिफरेंस मैं अभी इसके बारे में आपको बताता हूं। सिमेट्रिक डिफरेंस, हम्म, सबसे पहले ए डिफरेंस बी देखिए, इसकी definition x is such that x, x belongs to A but x does not belongs to B. मतलब इसका अर्थ हो गया जो ए में हो, ए में हो, बी में ना हो, बी में ना हो। दूसरा देखिएगा आप सभी लोग, मैं इसमें लिखूंगा x is such that x, x belongs to B, आप समझ गए होंगे, but x does not belongs to A. क्या लिखा जाएगा डेफिनेशन में? मतलब इसमें मैं, मैं कहूंगा कि बी में हो, बी में हो, ए में ना हो। लास्ट देखिए सिमेट्रिक डिफरेंस, इसको कुछ ऐसे लिखा जाता है, A difference B union B difference A, मतलब ए डिफरेंस बी और बी डिफरेंस ए का यूनियन होगा। अर्थात मैं कह सकता हूं जो किसी में उभयनिष्ठ ना हो, जो किसी में, किसी में उभयनिष्ठ ना हो, मतलब जो ए डिफरेंस बी होगा जो केवल ए का है और जो केवल बी का है, जो किसी में कॉमन नहीं है, उसको उठा के एक सेट में रख दीजिए, वह आपका सिमेट्रिक डिफरेंस कहलाएगा। यह बात मैं एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा ए, यहां पर मेरे सामने A B C D E, एक दूसरा सेट है बी, जिसके पास सपोज करिए B E F G H. अब देखिए सबसे पहले मैंने कहा कि ए डिफरेंस बी, मैं अगर ए से बी को डिफर करूं क्या होगा, जो ए में है बी में नहीं है, कौन कौन देखिए ध्यान दीजिएगा सब लोग, जो ए में है जैसे ए, बी कॉमन है, सी डी, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, सी हो जाएगा, डी हो जाएगा। जो केवल ए में है बी में नहीं है। दूसरी बात अगर हम लोग करें, अगर हम बी डिफरेंस ए करेंगे, बी डिफरेंस ए करेंगे तो जो केवल बी में है, जैसे बी छोड़ो, ई छोड़ो, एफ लेते हैं, जी लेते हैं और एच लेते हैं, तो यह आपके पास क्या हो जाएगा, बी डिफरेंस ए। अब इन दोनों का अगर मैं यूनियन कर दूं, ए डिफरेंस बी और बी डिफरेंस ए, अगर हम इन दोनों का डिफरेंस का यूनियन कर दें तो हमें क्या मिलेगा, ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी। अर्थात मैं लिख सकूंगा A C D F G H. आपने देखा जो कॉमन थे वो हट गए, जैसे कौन कौन कॉमन था, बी था, ई था, इन दोनों को आपने हटा दिया, बाकी उसके सभी जितने थे और इसके जितने सभी थे उसको उठा दिया, तो यहां पर ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी बन गया। I hope example समझ में आया होगा, जिससे आप डिफरेंस कंसीडर कर सकते हैं। अब इस डिफरेंस को भी वेन डायग्राम पे देखा जा सकता है। Difference on Venn diagram, difference on Venn diagram, ध्यान दीजिएगा तो सारी बातें ही समझ में आ जाएगी। वेन डायग्राम, अब वेन डायग्राम जब बनाएंगे दो सेट तो देना ही पड़ेगा, और दो सेट मैं आपको दूंगा तो दोनों सेट तो उसी तरह से रहेंगे ना, मतलब उनकी क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, वही possibility. When common in both, मैं साठ में लिख रहा हूं, आप लोग समझ जाइएगा। कॉमन इन बोथ अगर दोनों में कुछ कॉमन है। दूसरा not common in both, not common in both, कुछ कॉमन नहीं है सपोज करिए। अब तीसरा when one is the subset of another, one is subset of another, दूसरे का सबसेट हो अगर सपोज करिए। तो यह तीन सिचुएशन तो दो सेट्स में आनी ही आनी है। अब इन दोनों सिचु-, तीनों सिचुएशंस को कैसे हम ट्रैक करेंगे, देखिए समझते हैं कैसे इसको समझ पाएंगे, मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले मैंने कहा when common in both, यहां पर देखिए स्ट्रक्चर बना, दो सेट मैंने लिया, एक यू मतलब यहां पर इस तरह से मेंशन किया, ये देखिए भाई कॉमन है तो प्लॉटिंग ऐसे ही होगी। अब ऐसा हो गया तो जो ए रीजन है जो केवल ए में है, यही आपका ए माइनस बी है। ए जो रीजन है यही आपका बी माइनस ए है, और इन दोनों को उठा के एक जगह रख दीजिए तो यह ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी है। चलिए बी से कोई मतलब नहीं, कॉमन हट गया पूरी तरह से, इधर आ जाइए। अब जब कुछ कॉमन ही नहीं देखिए रखा कैसे जाएगा, यह अलग से ए होगा या अलग से बी होगा।
इस समय पूरा का पूरा जो ए होगा वही ए माइनस बी होगा, और पूरा का पूरा जो बी होगा वही बी माइनस ए होगा। और ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी की बात करो तो आपका सीधा सीधा आप ए यूनियन बी कह सकते हैं। भाई कुछ सोचना ही नहीं है, पूरा ए लेना है पूरा बी लेना है, तो ए सिमेट्रिक ए सिमेट्रिक डिफरेंस भी आपका ए यूनियन बी ही हो जाएगा, कोई कॉमन ही नहीं, तो यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं। अब हम तीसरा देखते हैं। जब हमने कहा कि एक सेट सपोज करिए दूसरे का सबसेट है, लेट मैंने कहा A the subset of B, देखिए कैसे बनकर सामने आएगा। आपका यू है, ए सबसेट है बी का तो बी सुपर है और ए उसके अंदर है, ए उसके अंदर है, ध्यान दीजिएगा। अब इस समय अगर हम ए माइनस बी की बात करेंगे, ए डिफरेंस बी की बात, अब सोचिए जब ए अंदर समाया ही है तो ए के पास ऐसा कुछ है क्या जो बी के पास नहीं है? पूरा का पूरा बी जो है, या हम कह दे पूरा का पूरा ए ही बी का पार्ट है, इस समय ए डिफरेंस बी फाई होगा, नल होगा, मतलब कुछ नहीं है। जबकि अगर मैं बी डिफरेंस ए की बात करूँगा तो यह जो रीजन बच रहा है मेरा, यही बी डिफरेंस ए होगा। और मैं ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी की बात अगर करूँगा तो आपको पता है कि इसका जब हम यूनियन फाई के साथ करेंगे तो कोई परिवर्तन ही नहीं आएगा, सीधा वह बी माइनस ए के बराबर ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। मतलब वह एलिमेंट जो कॉमन नहीं दोनों में, तो यह जो शेडेड है, जो बी माइनस ए है, वही आपका ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी बना रहेगा। यही चीज उल्टा हो जाएगा अगर बी सबसेट ए का होता, उस समय आपको पता है कि बी माइनस ए फाई हो जाता, ए माइनस बी आपका वह रीजन होता और वही ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी भी होता। I hope इस फिगर के प्रोसेस को आप समझ पाए हैं। लास्ट हम एक और ऑपरेशन हम लोग का बच रहा है, कॉम्प्लीमेंटेशन। यहीं से मैं आज इस क्लास को रोकूँगा, आप लोग इतना समझिए इसको properly. Complementation of a set. Complementation generally क्या होता है समझिए। हम ऐसे कह दें कि जैसे हमारी अपनी एक टारगेट डिसाइड होता है, गोल अचीव करने का प्रोसेस होता है। मैं देखता हूं कि अभी तक मैंने कितना अचीव कर लिया और कितना मुझे अभी अचीव करना है फाइनल डेस्टिनी पर पहुँचने के लिए। जो पहुँचने के लिए बचा है वही मेरा कॉम्प्लीमेंटेशन है। जैसे शरीर में आपको पता है कि हम लोग, अ, शरीर के पूरे न्यूट्रिएंट्स को पूरे करने के लिए केवल हम भोजन पे डिपेंडेंट नहीं रहते हैं। हम मिल्क लेते हैं, फ्रूट्स लेते हैं, कुछ विटामिन्स लेते हैं, कुछ अलग तरह के हम यूजेस करते हैं जिसकी, जिसके बाद हमारी पूरी डाइट्स कंप्लीट हो पाती है, पूरे न्यूट्रिएंट्स फाइनल हो पाते हैं। वो हमारे सब कॉम्प्लीमेंट फूड हैं। जो हमारे शरीर की स्पोर्ट पर्सन देखिए, जितने भी एथलीट्स हैं वो सब लोग एक्स्ट्रा इस तरह की चीजों को यूज करते हैं, वो उनका कॉम्प्लीमेंट फूड है। उसी प्रकार से हर एक समूह का अपना एक कॉम्प्लीमेंटेशन होता है, मतलब वो चाहता है कि कंप्लीट हो जाए। उसी तरह हर, हर सेट चाहता है कि वह यूनिवर्सल हो जाए, मतलब वह अगर यूनिवर्सल हो गया तो वह कंप्लीट हो गया। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि किसी सेट को यूनिवर्सल में होने से जितने एलिमेंट्स कम पड़ रहे हैं वही उसके कॉम्प्लीमेंटेशन है। तो यहाँ पर किसी दो सेट की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही सेट को यूनिवर्सल से रिलेट करना पड़ेगा। मैंने कहा कंसीडर अ सेट ए, मान लीजिए मेरे पास एक सेट ए है, then complementation of A, complementation of A is denoted by, ध्यान दीजिए कैसे कैसे डिनोट किया जाएगा। ए कॉम्प्लीमेंट ऐसे सी लगाया जा सकता है, ए के ऊपर बार लगाया जा सकता है, ए डैश लिखा जा सकता है। इन सभी की डेफिनेशन देखिए क्या होगा, मैं इन तीनों की डेफिनेशन एक साथ बता रहा हूं। मैं लिखूंगा x is such that x, x belongs to U but x does not belongs to A, मतलब x U में तो हो लेकिन A में ना हो, अर्थात A के एलिमेंट्स को छोड़ करके जो बचे U के एलिमेंट्स होते हैं, यूनिवर्सल के होते हैं, वही हमारे कॉम्प्लीमेंटेशन होते हैं। अर्थात मैं लिख सकता हूं U minus A, मतलब आप U के उन एलिमेंट्स को ले लो जो U, A में, मतलब ऐसे कह सकते हैं जो A के एलिमेंट्स उनको छोड़कर बाकी जो U के एलिमेंट्स उनको ले लीजिए, तो वही आपके कॉम्प्लीमेंटेशन है। एक एग्जांपल मैं यहीं पे दिखाता हूं, आपको समझ में आएगा। मैंने लिखा A is equal to A, मैंने लिखा A one two three four, suppose करिए U आपके पास सपोज करिए यूनिवर्सल उस समय एक से लेकर दस तक के एलिमेंट्स थे। इस समय अगर मैं कहता कि what about A complement, मतलब A के कॉम्प्लीमेंट में वही एलिमेंट्स होंगे जो A को कंप्लीट अर्थात यूनिवर्सल के बराबर बनाएंगे। चार तक तो उसने अचीव कर ही लिया था, चार के बाद जो बच रहा जैसे five six seven eight nine ten, ये सब के सब इसके कॉम्प्लीमेंटेशन में हैं। अर्थात यह ए जो है इसका कॉम्प्लीमेंटेशन है और यह भी इसका कॉम्प्लीमेंट है, दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट हैं। दोनों अगर मिलेंगे तभी यूनिवर्सल के बराबर हो पाएंगे, यूनिवर्सल के इक्वल हो पाएंगे। अगर इसको भी हम वेन डायग्राम से देखना चाहें, देखिएगा बाई वेन डायग्राम, अगर हम इसको भी वेन डायग्राम से देखना चाहें तो हम इसको कैसे समझ पाएंगे, ध्यान दीजिएगा। यहां पर आप प्लॉटिंग करोगे, यूनिवर्सल के अंदर हम लोग यू को दिखाएंगे सबसे पहले, इसके बाद आपका सेट है वो अकेला ही है तो होल्ड कर दीजिए, यह सेट ए है। अब ए को छोड़ दीजिए, बाकी जो यूनिवर्सल में बचा है वही आपका कॉम्प्लीमेंटेशन है। जैसे बचा रीजन यही तो है ना हमारे पास, इस रीजन में जितने एलिमेंट्स लाई करेंगे वह सब के सब ए कॉम्प्लीमेंट कहलाएंगे, ए का कॉम्प्लीमेंटेशन कहलाएंगे। अर्थात इस सर्कल को इसके साथ मिला दो तो यू के बराबर हो जाएंगे, इसके कॉम्प्लीमेंट के इक्वल हो जाएगा। I hope यह ऑपरेशन का प्रोसेस और जो भी मैंने यहां पर बताने की कोशिश करी वो आपको समझ में आया होगा। हम लोग एक पड़ाव कंप्लीट किए हैं, लेकिन अभी इस पर बहुत कुछ करने की जरूरत होती है जो कोर्स के ड्यूरिंग हम लोग यहाँ पर प्रॉपरली लेके चले होंगे। मुझे पूरा भरोसा है कि मैंने एक जो एफर्ट दिखाया, जो मैंने आपके लिए करने की कोशिश करी, वो आप सभी को आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया होगा तो आप अप्रिसिएट जरूर करेंगे। हम लोग अगली कड़ी में फिर से ऐसे मिलेंगे इसी तरह के टॉपिक्स के साथ, इसी तरह के प्रैक्टिस सेशन या लेक्चर्स के साथ, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट के साथ, और इस पूरी प्रक्रिया को हम लोग फुलफिल करेंगे। Thank you so much, धन्यवाद।